अगर आप अपस्टॉक्स पर ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग अब नहीं करते हैं तो आपको अपस्टॉक्स से अपना अकाउंट क्लोज कर देना चाहिए। अगर आप अपना अकाउंट क्लोज नहीं करेंगे तो आपको अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज देना पड़ेगा। तो चलिए सीख लेते हैं कि अपस्टॉक्स अकाउंट को कैसे डिलीट या क्लोज करें। अपस्टॉक्स के दो ऐप हैं, ये ओल्ड वर्जन है और ये है न्यू वर्जन। आप चाहें तो अपना अकाउंट वेबसाइट से भी क्लोज कर सकते हैं, लेकिन मैं फ़ोन से कर रहा हूं। तो दोनों ऐप से क्लोज करने का प्रोसेस तो सिमिलर ही है, लेकिन आपको ऑप्शन अलग अलग मिलेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं ओल्ड वर्जन में आपको अकाउंट क्लोज करने का ऑप्शन कहां पर मिलेगा। तो सिंपली आपको अपस्टॉक्स को ओपन करना है। तो इसके बाद यहाँ पर आपको अकाउंट प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब इसके बाद my account पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर सबसे नीचे आपको क्लोज अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप अपना अकाउंट इजीली क्लोज कर सकते हैं। तो ओल्ड वर्जन में आपको यहाँ पर मिलेगा ऑप्शन। तो अब बात कर लेते हैं न्यू वर्जन में आपको अकाउंट क्लोज का ऑप्शन कहाँ पर मिलेगा। तो आपको न्यू वर्जन को ओपन करना है। तो मैंने अपस्टॉक्स के न्यू वर्जन में लॉगिन कर लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले अकाउंट सेलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको अकाउंट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने काफी ऑप्शन होंगे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन है अकाउंट क्लोजर का, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्लोज अकाउंट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद का प्रोसेस दोनों ऐप से सिमिलर ही है। इसके बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अकाउंट क्लोज करने से पहले आपके डीमेट अकाउंट में कोई भी स्टॉक होल्डिंग में नहीं होना चाहिए। अगर आपके डीमेट अकाउंट में कोई स्टॉक होल्डिंग में है तो आप उसे बेच दीजिए। और आपका अपस्टॉक्स में जो बैलेंस है वो जीरो होना चाहिए, माइनस में भी नहीं होना चाहिए। आप अपना अकाउंट बैलेंस पहले क्लियर कर लीजिए अगर क्लियर नहीं है। इसके बाद आप क्लोज क्यों करना चाहते हैं ये रीजन आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको काफी रीजन मिल जाएंगे, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी एक रीजन सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इस रीजन को सिलेक्ट कर लेता हूँ, मंथली मेंटेनेंस चार्जेस। अब इसके बाद क्लोज अकाउंट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी रिक्वेस्ट क्रिएट हो चुकी है। तो अकाउंट क्लोज होने में सेवन से एट वर्किंग डेज का टाइम लग जाता है। वर्किंग डेज का मतलब है कि जिस डे हॉलीडे होगा वो डे काउंट नहीं होगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, छह से सात दिन तक आपको वेट करना है, आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा। अगर आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाता रहता हूं। तो इस Video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Thanks for watching.